नमस्कार, आप सभी का मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाएंगे mix veg pakoda. Pakoda बनाने के लिए हमें जिन चीज़ों की ज़रूरत होगी वो आप यहाँ Ingredients में देख सकते हैं। Pakoda बनाने के लिए सबसे पहले हम बैटर तैयार करेंगे। इसके लिए हमने लिया है 1 कप फूल गोभी, 1 कप आलू, आधा कप प्याज, 1/4 कप spring onion और इसके साथ ही हम लेंगे 3 हरी मिर्च और सभी सब्जियों को और मिर्च को हमने बारीक कट कर लिया। 1 इंच अदरक का टुकड़ा, इसे भी हमने बारीक कट कर लिया है। और अब इसमें हम मिक्स करेंगे 4 बड़े चम्मच बेसन। ये हमने 4 बड़े चम्मच बेसन ऐड कर लिया। इसके साथ ही हमने 1 बड़ा चम्मच चावल का आटा मिक्स किया और इसके साथ अब हम ऐड करेंगे आधा छोटा चम्मच नमक, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटा चम्मच जीरा पाउडर, आधा छोटा चम्मच धनिया पाउडर और 1/4 चम्मच काली मिर्च पाउडर, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा हींग और इसके साथ ही इसमें ऐड करेंगे 1/4 चम्मच ajwain और थोड़ा सा धनिया पत्ती और इन सभी को मिक्स कर लेंगे। इसे हमें बहुत ही अच्छे तरीके से हाथों की सहायता से मिक्स करना है। और अभी हम इसमें पानी बिल्कुल भी ऐड नहीं करेंगे। जब हमें ज़रूरत होगी तो हम इसमें थोड़ा-थोड़ा करके पानी ऐड करेंगे। बहुत ही थोड़ा पानी ऐड करना है, नहीं तो बैटर हमारा गीला हो जाएगा और पकौड़े हमारे crispy नहीं बनेंगे। अभी हमारी सब्जियों में थोड़ा बेसन कम है तो हमने 1 बड़ा चम्मच बेसन और ऐड किया है और इसे बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसमें थोड़ा सा पानी हम और ऐड करेंगे। हमें बहुत ही थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करना है। हम इस तरीके से पकौड़े बनाकर देख लेंगे। हमारा, अ, pakoda बन रहा है तो हमारा बैटर बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो अब हम पकौड़े फ्राई करना शुरू करते हैं। इसके लिए हमने एक कढ़ाई में तेल गरम कर लिया है और हम इसे मीडियम फ्लेम पे फ्राई करेंगे। इस तरीके से आप थोड़ा-थोड़ा बैटर लेकर के पकौड़े का शेप दे करके आप गरम तेल में डालते जाएं और एक साथ हमें बहुत सारे पकौड़े नहीं डालने हैं।
अब जितना कढ़ाई में तेल है उससे थोड़ा कम पकौड़े हम डालेंगे ताकि हमें पलटने में आसानी हो और पकौड़े हमारे अच्छे से फ्राई हो। इसे आराम से पलटते हुए हमें गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करना है। और ध्यान रखें, आप मीडियम फ्लेम पे ही पकौड़े फ्राई करें। हमारा एक साइड से pakoda गोल्डन ब्राउन हो चुका है तो हमने पलट दिया। इस तरीके से पलटते हुए हम गोल्डन ब्राउन होने तक पकौड़े फ्राई करेंगे। पकौड़े हमारे फ्राई हो चुके हैं तो अब हम इसे निकाल लेंगे। इसी तरीके से हम सारे पकौड़ों को फ्राई कर लेंगे। ये बहुत ही tasty लगती है खाने में। आप इस तरीके से एक बार पकौड़े बना करके ज़रूर ट्राई करें और अगर मेरी recipe पसंद आए तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर ज़रूर बताएँ और साथ ही मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। इस होली आप इस तरीके से पकौड़े बना करके ज़रूर ट्राई करें।